नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है 8 APRIL 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। डिस्कशन से पहले आप हमारा टेलीग्राम चैनल अवश्य ज्वाइन कर लेना, यहाँ पर आपको यूपीएससी से रिलेटेड सारा मटेरियल अवेलेबल हो जाएगा। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला आर्टिकल ईवीएम के बारे में। क्यों न्यूज़ में क्या हुआ है कि ईवीएम से रिलेटेड बहुत सारी जो पिटीशन है वो सुप्रीम कोर्ट में दर्ज की गई है। इस पर सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि जो हमारे सामने पिटीशन या प्ली आई है उसका जो फैसला है वो हम इलेक्शन से पहले कर लेंगे। इतनी सारी पिटीशन क्यों आई है? लोगों का कहना, जो जिसने भी पिटीशन दर्ज की, जिसने भी प्ली दर्ज की, उनका कहना है कि ईवीएम में बहुत सारी दिक्कतें हैं, इससे क्या जो इलेक्शन है वो फ्री नहीं हो पा रहे, फेयर नहीं हो पा रहे, इसलिए लोगों का भरोसा नहीं है। अब सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि ये जो सारी पिटीशन है इसका जल्द से जल्द फैसला किया जाएगा। इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने 2013 में भी इससे संबंधित एक फैसला दिया था। उसमें सुप्रीम कोर्ट ने बताया था इलेक्शन कमीशन जो ईवीएम का यूज़ कर रहा है इसके साथ में वीवीपैट का भी यूज़ करना चाहिए। वीवीपैट एक मशीन होती है जिसका यहाँ यूज़ किया जाता है। एक बार देख लो आप, ये होता है जहाँ ये होता है ना मशीन, ये होती है प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पास में, जो बैठता है ना वहाँ पर, उसके पास में होती है। ये वीवीपैट मशीन होती है और यहाँ पर ये आप वोट डालते हो बैलेट पेपर। अब इसमें क्या होता है, यहाँ पर आपने वोट डाला, यहाँ पर पता चल जाएगा कि आपने वोट किस पे डाला है, मतलब किसको डाला है वोट, वो एक पर्ची आएगी उससे पता चल जाएगा। ये जो है ना 5% जितनी भी ईवीएम यूज़ होती है उसमें 5% ईवीएम के साथ में ये वीवीपैट मशीन यूज़ की जाती है, जिसमें आप वेरीफाई कर सकते हो, पता चलता है। तो इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये जो है ना जरूर होना चाहिए। इससे क्या होता है, इससे लोगों का भरोसा बढ़ता है कि हम जो किसको वोट डाल रहे हैं, तो लोगों का विश्वास इलेक्शन पे बढ़ता है। इस पर इलेक्शन कमीशन का रुख है। इलेक्शन कमीशन ने कहा था कि लोगों का है ना फंडामेंटल राइट नहीं है कि उसने किसको वोट दिया है वो जानने का लोगों के पास कोई अधिकार नहीं है, मूल अधिकार नहीं है। ये इलेक्शन कमीशन की काफ़ी गलत बात है। तो ये फैसला सुप्रीम कोर्ट में गया है, मतलब ये जो मामला है सुप्रीम कोर्ट में गया है, सुप्रीम कोर्ट ही फाइनल वर्डिक्ट देगा, तब पता चलेगा इस पर दिक्कत क्या है और क्या किया जा सकता है। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट से संबंधित है। न्यूज़ में क्यों है, वर्ल्ड बैंक ने एक रिपोर्ट रिलीज की है जिसका नाम है जॉब्स फॉर रेजिलियंस। इस रिपोर्ट में बताया है डेमोग्राफी डिविडेंड के बारे में बताया है और जो साउथ एशिया है इंक्लूडिंग इंडिया, ये डेमोग्राफी डिविडेंड को लूज कर रहा है। सबसे पहले इसमें आपको याद क्या रखना है, आपको याद रखना है जॉब्स फॉर रेजिलियंस जो रिपोर्ट है वो किसके द्वारा रिलीज की जाती है। तो जॉब्स फॉर रेजिलियंस रिपोर्ट है वो वर्ल्ड बैंक के द्वारा रिलीज की जाती है। आपको पहला पॉइंट तो ये याद रखना है, jobs for resilience World Bank के द्वारा रिलीज की जाती है। उसके बाद में भारत सहित जो दक्षिण एशिया के देश है वो डेमोग्राफी डिविडेंड, जनसंख्या जो लाभांश है इसे खो रही है। हम पहले देख लेते हैं ये जनसंख्या की लाभांश या डेमोग्राफी डिविडेंड होता क्या है। इसमें क्या होता है, किसी देश के पास में युवा पॉपुलेशन कितनी है, युवा जो जनसंख्या है, यूथ पॉपुलेशन है वो कितनी है, उस आधार पे देश को लाभ होता है।
मतलब किसी देश के पास में युवा की आबादी ज़्यादा है तो उस देश को लाभ ज़्यादा होता है। इसे कहते हैं जनसंख्या की लाभांश या फिर कहा जाता है डेमोग्राफी डिविडेंड। तो जो साउथ एशिया के देश है उनके पास में जनसंख्या की लाभांश बहुत ही ज़्यादा है, उनके पास डेमोग्राफी डिविडेंड है वो बहुत ज़्यादा है। जो हमारे आस पड़ोस के देश देख लो, भारत है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, वहाँ पर यूथ पॉपुलेशन ज़्यादा है। बट वर्ल्ड बैंक का कहना है ये जो देश है ना साउथ एशिया की, यहाँ पर ग्रोथ तो अच्छी देखने को मिली कुछ टाइम से, लास्ट आप कुछ साल देखोगे भारत या कोई भी साउथ एशिया का देश, यहाँ पर ग्रोथ तो अच्छी देखने को मिली, बट यहाँ पर जो युवा है ना वो रोजगार में कम है, युवाओं के पास रोजगार की कमी है। अब युवाओं के पास रोजगार की कमी है ना, इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि जितनी ग्रोथ होनी चाहिए इतनी ग्रोथ नहीं कर पाई। अगर ये जो डेमोग्राफी डिविडेंड की बात कर रहे हैं, अगर ये लोगों के पास में प्रॉपर होता है, डेमोग्राफी डिविडेंड सही से काम करता ना, तो ये ग्रोथ है वो और भी ज़्यादा हो सकती थी। बट इसका सही यूज न करने से, ये जो डेमोग्राफी डिविडेंड है इसका सही यूज न करने से ग्रोथ कम देखने को मिलती है। धीरे धीरे ये पॉपुलेशन है, ये जनसंख्या है, ये बूढ़ी हो जाएगी। ये जो हमारे पास में अभी स्ट्रॉन्ग फैक्टर है कि हमारे पास में अच्छी जनसंख्या की लाभांश है या डेमोग्राफी डिविडेंड है, इसका सही यूज़ करेंगे तो हम हमारी इकोनॉमी को और आगे बढ़ा पाएंगे। अगर इसका सही यूज़ नहीं हुआ तो हम वो चीज़ नहीं अचीव कर पाएंगे जो अचीव हम कर सकते हैं। तो ये वर्ल्ड बैंक का कहना है कि इन लोगों के पास में जॉब नहीं है, मतलब ये देखो ग्रोथलेस वो है, ग्रोथ है ना वो जॉबलेस ग्रोथ है, मतलब ग्रोथ तो हो रही है बट जॉबलेस है। इसका मतलब क्या, इसके मतलब है अमीर है ना वो तो वृद्धि करी है, अमीर तो अमीर और अमीर होते जा रहे हैं, बट गरीब है ना वो और गरीब होते जा रहे हैं। ये चीज़ देखने को मिल रही है। आपने कुछ टाइम पहले एक रिपोर्ट आई थी, वो भी देखी होगी कि भारत में है ना अमीरी और गरीबों के बीच में जो खाई है वो लगातार बढ़ती जा रही है। ये क्या दर्शाती है, ये यही दर्शाती है कि ग्रोथ तो हो रही है बट लोगों के पास में जॉब नहीं है, लोगों के पास में अभी भी है ना एम्प्लॉयमेंट के अवसर नहीं है, ये चीज़ दर्शाती है। ये तो हमने रिपोर्ट के बारे में बात कर ली, ये पॉइंट आप मेंस में यूज़ कर सकते हैं। अब हम वर्ल्ड बैंक के बारे में बात कर लेते हैं। वर्ल्ड बैंक है ना, एक होता है वर्ल्ड बैंक, एक होता है वर्ल्ड बैंक ग्रुप, इन दोनों में आप कंफ्यूज होंगे। अब इन दोनों में अंतर देख लेते हैं। वर्ल्ड बैंक क्या होता है, वर्ल्ड बैंक ग्रुप क्या होता है। वर्ल्ड बैंक के बारे में बात करें तो ये दो ग्रुप से बनकर मिला है, इसमें दो संस्था है। कौन कौन सी संस्था है इसमें? इसमें एक तो है IBRD, दूसरी है IDA। इन दोनों से मिलकर बनता है वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक है ना वो दो चीज़ों से मिलकर बन रहा है। देखो दो संस्था है इसमें, IBRD International Bank for Reconstruction Development और IDA international development association. इन दोनों से मिलकर क्या बन रहा है, इन दोनों से मिलकर बन रहा है वर्ल्ड बैंक। इन दोनों से ओनली ये दोनों मिलकर वर्ल्ड बैंक बना रहे हैं। हम वर्ल्ड बैंक ग्रुप के बारे में बात करें, इसमें 5 इंस्टीट्यूशन आते हैं। ये 5 कौन कौन से इंस्टीट्यूशन है जो वर्ल्ड बैंक ग्रुप में आते हैं? इनमें पहला तो है IBRD जिसकी अभी हमने बात करी थी, दूसरा IDA, इन दोनों से मिलकर वर्ल्ड बैंक बन रहा था। तीसरा कौन सा है? तीसरा है मीगा, मल्टीलेटरल इन्वेस्टमेंट गारंटी, ये तीसरा है मीगा। चौथा कौन सा है? चौथा IFC, IFC मतलब इंटरनेशनल फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन। और पांचवा कौन सा है? पांचवा है ICSID। ये पांचों से मिलकर बनता है world bank, world bank group. World bank group में कौन कौन सी संस्था है? पांचों के नाम याद रखना। IBRD, पहली ये है IBRD, दूसरा IDA, तीसरा ये तीसरा IFC, चौथा मीगा और पांचवा है ICSID। ये पांचों से मिलकर बनता है वर्ल्ड बैंक ग्रुप। अब इस पांचों के काम देख लेते हैं, ये पांच करते क्या है। सबसे पहले हम बात करें कि IBRD के बारे में। IBRD क्या करता है? IBRD जो सोवरन कंट्री होती है, सोवरन कंट्री कौन सी देश कंट्रीज होती है? सोवरन यानी संप्रभु, ऐसे देश जो पूरी तरह से आज़ाद देश है, जैसे कि भारत है, बाकी सारे देश हैं, काफ़ी देश है, वो आज़ाद कंट्री, सोवरन कंट्री, उनमें इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड जो भी काम होते हैं उसका लोन देने का काम करता है IBRD। तो IBRD का क्या काम है? लोन देने का काम है, जो कि सोवरन कंट्री को लोन देता है इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित, ठीक है, एजुकेशन है, हेल्थ है और भी जो भी इन्वायरमेंट संबंधित है उनमें ये लोन देने का काम करता है। दूसरा कौन सा है? IBRD के बाद में देखा था हमने IDA। अब IDA क्या करता है? International development association. ये काम करता है ब्याज मुक्त, यानी कि इंटरेस्ट फ्री लोन देने का काम करता है, ब्याज मुक्त लोन देने का काम करता है। इसे IDA credit भी कहा जाता है। तो हमने पहला देखा IBRD जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित लोन देता है, दूसरा देखा IDA जो कि ब्याज मुक्त लोन देता है, तीसरा है IFC। अब ये IFC क्या काम करता है? IFC काम करता है ऐसी कंट्रीज जो होते हैं ना, उनमें प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने का काम करता है, जो निजी इन्वेस्टमेंट होता है उसको बढ़ाने का काम करता है। तो ये निजी इन्वेस्टमेंट को विकासशील देशों जिसे में प्राइवेट इन्वेस्टमेंट बढ़ाना होता है उसका काम करता है IFC। फिर चौथा देखा था हमने मीगा, ये एडवाइस देने का काम करता है। कोई भी दिक्कत आ जाती है, मल्टीलेटरल देश है उनमें दिक्कतें आ गई तो ये एडवाइस देने का काम करता है, उनकी हेल्प करने का काम करता है। साथ ही साथ में ये क्या करता है? FDI को भी प्रमोट करता है। फिर पांचवा हमने देखा था मीगा के बाद में International Centre for Settlement of Investment Dispute, ठीक है, ICSID। ये क्या काम करता है? ये है ना डिस्प्यूट जो होते हैं ना उसे सेटलमेंट करने का काम करता है। तो पांच देख लीजिए। देखो हिंदी मीडियम है ना, आप ऐसे मत सोचना कि इसके नाम है हिंदी में याद रखिए, आप किसी में भी याद रखना, प्रीलिम में है ना आपको अटेंड करना है, तो ये अलग अलग हिंदी में भी नाम दिए हुए हैं। IBRD का नाम क्या है, तो बस नॉर्मल चीज़ है, हिंदी में ऐसे नाम याद रखने की जरूरत नहीं, इंग्लिश में और ईजिली हो जाएंगी, तो बस इंग्लिश में नाम याद रखने की कोशिश करना, बाकी हिंदी में भी नाम दिए हुए हैं, ठीक है जी। अब भारत है ना, इसका ICSID का मेंबर नहीं है। भारत ऊपर वाले चारों का मेंबर है, बट भारत ICSID का मेंबर नहीं है, ये चीज़ आप याद रखना, ठीक है जी। वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब हुई थी, ये चीज़ आप क्वेश्चन कमेंट में जरूर बताओगे। वर्ल्ड बैंक की स्थापना, इसके साथ में IMF की स्थापना हुई थी, ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस में इसकी स्थापना हुई थी, तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। चलो कमेंट में बताने की जरूरत नहीं, मैं ही बता देता हूँ। 1944 में वर्ल्ड बैंक की स्थापना हुई थी ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस में, साथ में किसकी, IMF की स्थापना हुई थी, ठीक है जी। अब वर्ल्ड बैंक कौन कौन सी रिपोर्ट जारी करता है, ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। वर्ल्ड बैंक के द्वारा रिपोर्ट जारी करती है, पहले तो हमने देख लिया अभी रिपोर्ट, उसके बाद में दूसरी रिपोर्ट जारी की जाती है ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट, ठीक है, ये भी वर्ल्ड बैंक द्वारा जारी की जाती है। फिर उसके बाद में रिपोर्ट जारी की जाती है ग्लोबल फाइनेंशियल डेवलपमेंट रिपोर्ट, पहली ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट रिपोर्ट, दूसरी ग्लोबल फाइनेंशियल डेवलपमेंट रिपोर्ट, तीसरी ग्लोबल डेवलपमेंट रिपोर्ट, चौथी इंटरनेशनल डेप्ट स्टैटिस्टिक्स। तो ये आपको रिपोर्ट याद होनी चाहिए। हिंदी मीडियम देख लो, इसके द्वारा कौन कौन सी रिपोर्ट जारी की जाती है। वैश्विक आर्थिक संभावनाएं, वैश्विक वित्तीय विकास रिपोर्ट, विश्व विकास रिपोर्ट, फिर अंतर्राष्ट्रीय ऋण सांख्यिकी रिपोर्ट, ये रिपोर्ट जारी की जाती है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो हमारा आर्टिकल है वो लॉरियल ट्री के बारे में, ठीक है, लॉरेल ट्री के बारे में। अब ये न्यूज़ में क्यों है? सबसे पहले क्या हुआ है कि ये आंध्र प्रदेश में पाया जाता है, तो वहाँ पर क्या है ना, कुछ लोगों के द्वारा कहा गया है, मतलब एक जाति है वहाँ पर कोंडा रेड्डी जाति है, जनजाति है, उनके द्वारा कहा गया है कि ये जो लॉरेल ट्री है ना, लॉरेल वृक्ष, वहाँ पर पानी निकलता है, गर्मियों के दिनों में इस वृक्ष से पानी निकलता है, ऐसा इनके द्वारा कहा गया है। फिर इसकी जांच हुई तो देखा गया हाँ इसमें सही में पानी निकल रहा है। तो हम लॉरेल वृक्ष के बारे में बात कर लेते हैं। देखो ये न्यूज़ तो हमारे लिए महत्वपूर्ण है नहीं, हम बात कर लेते हैं लॉरेल वृक्ष के बारे में। लॉरेल वृक्ष के बारे में सबसे पहले बात करें, ये एक डेसिडियस, डेसिडियस का मतलब क्या होता है हिंदी मीडियम? डेसिडियस का मतलब होता है पर्णपाती वृक्ष। पर्णपाती मतलब जिसके वो है ना जो पत्तियां वगैरह होती वो एक टाइम में गिर जाती है, उसे कहा जाता है पर्णपाती या डेसिडियस वृक्ष। तो ये है ना डेसिडियस फॉरेस्ट में पाया जाता है, लॉरेल वृक्ष है वो डेसिडियस फॉरेस्ट में पाया जाता है। इसके बारे में, इसके स्वाद के बारे में बात करें, ये जो पानी होता है इसका स्वाद तो खट्टा होता है, ठीक है जी। इसकी जो गंध होती है वो काफ़ी तेज़, काफ़ी देर तक, काफ़ी दूर तक मतलब इसकी गंध आ जाती है। तो स्वाद इनका खट्टा होता है, गंध येलो कलर का, ये जो पानी होता है येलो कलर का होता है। ये पीने में इनकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी होती है, हेल्थ भी बेनिफिट बहुत ज़्यादा होती है। पेड़ के बारे में बात करें तो पेड़ की हाइट है वो 10 फीट तक हो सकती है, काफ़ी इसमें चौड़ाई भी हो सकती है। इसमें है ना 4 से 6 लीटर तक पानी आ सकता है। ये पानी किस पे डिपेंड करता है? ये पानी डिपेंड करता है कि पेड़ की हाइट कितनी है, पेड़ की चौड़ाई कितनी, उस पर डिपेंड करता है कि इसमें इतना पानी आ सकता है। अब ये जो पानी है ना, ये कहाँ पर इसमें स्टोर होता है? इसका जो तना होता है, तने में ये पानी स्टोर होता है। ये जो तना होता है पेड़ का ये भाग, यहाँ पर पानी स्टोर होता है। इसे कुल्हाड़ी से काटने पर यहाँ पे पानी होता है। इस पानी का यूज़ है ना लोग वहाँ पर पानी पीने के लिए करते हैं। इसको काफ़ी अच्छी क्वालिटीज़ भी होती है। तो ये भी इसके बारे में देखा गया है। अब इसमें अलग अलग नाम होते हैं, जैसे कि इसे अलग अलग नाम से एन है, आसन है, अलग अलग जगहों पर अलग अलग नामों से इसे जाना जाता है। कहाँ पर पाया जाता है? तो ये मूल निवासी है साउथ एशिया का। साउथ एशिया में श्रीलंका है, भारत है, नेपाल है, बांग्लादेश है, थाईलैंड है, साथ में कुछ और साउथ ईस्ट एशिया है, वहाँ पर भी ये देखने को मिलता है, ठीक है जी। अब इसके बारे में बात करें तो ये वृक्ष है ना, इसके तने के बारे में देख लिया कितना मोटा होता है, कितना चौड़ा होता है। यूजेज के बारे में बात कर लेते हैं, इसके उपयोग के बारे में। इसका उपयोग है सबसे पहले बिल्डिंग वगैरह बनाने में, इमारत बनाने में किया जाता है। फर्नीचर में इसका उपयोग किया जा सकता है। साथ ही साथ में बोट वगैरह, नाव वगैरह बनानी होती है उनमें भी किया जाता है। म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं ना, संगीत वाद्य यंत्र, उनमें भी इसका यूज़ किया जाता है। जैसे गिटार वगैरह होता है ना, गिटार वगैरह, उनमें भी इसका उपयोग किया जा सकता है। साथ ही साथ में हम बनाते हैं ना रेशम वगैरह, उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है। रेशम की जो भी बनाई जाती है ना वस्तु है, उसमें भी यूज़ किया जा सकता है इसका उपयोग। और भी औषधीय जो भी प्रोडक्ट होते हैं, चमड़ा वगैरह होता है ना उत्पादन, उनमें भी इसका यूज़ किया जा सकता है। तो इसके यूज़ काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं।
ठीक है जी। इसका साथ ही साथ मेडिसिन पर्पज से भी यूज़ होता है। अगर किसी को पेट दर्द वगैरह होती है तो उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है, पेट दर्द ठीक हो जाता है। अगर ये पानी पीते हैं तो इससे पेट दर्द ठीक हो जा सकता है। ठीक है जी। तो ये हमने देख लिया पूरा लॉरल वृक्ष के बारे में। अब कुछ बात देख लेते हैं कोंडा रेड्डी जनजाति के बारे में। कोंडा रेड्डी जनजाति के बारे में बात करें तो सबसे पहले ये कौन से राज्यों में देखी जाती है, तो ये है आंध्र प्रदेश की मूल जनजाति है। ठीक है, 1991 की जो सेंसस हुआ था, जनगणना हुई थी, उसके अकॉर्डिंग बात करें तो इसकी जो पॉपुलेशन है वो 76,000 इसकी जनसंख्या है। और ये आंध्र प्रदेश, कुछ आंध्र प्रदेश के अलावा कुछ और राज्य जैसे तमिलनाडु है, उड़ीसा है और तेलंगाना में, वहाँ पर इसकी जनसंख्या देखने को मिलती है। मुख्य रूप से आंध्र प्रदेश में, उसके अलावा कुछ और राज्यों में भी देखने को मिलती है। भाषा की बात करें तो ये भाषा तेलुगु भाषा बोलते हैं। ठीक है जी, आंध्र प्रदेश में मुख्य रूप से तेलुगु भाषा इनके द्वारा बोली जाती है। और इनमें है ना कुछ रीति रिवाज होते हैं, जैसे कि इनके पास है ना कुल पंचायत नाम की संस्था होती है। ये क्या करती है, ये वहाँ पर कोई भी न्याय वगैरह काम होता है वो कुल पंचायत द्वारा किया जाता है। हर गांव में एक सिस्टम होता है कि हर गांव का एक मुखिया होगा जिसे पेदा कापू कहा जाएगा। ये मुखिया है, ये वंशानुगत होगा, मतलब जिसके पेरेंट्स है ना तो वो पेरेंटिकल होता है, मतलब आप हो तो आपका बेटा होगा वो पेदा कापू होगा, तो ऐसे तो वंशानुगत होता है। ठीक है जी, ये हमारा पूरा आर्टिकल हो गया लॉरियल ट्री के बारे में और इस जनजाति के बारे में, कोंडा रेड्डी जनजाति के बारे में। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो स्वेल वेव के बारे में। ये स्वेल वेव क्या होती है, न्यूज़ में क्यों है, अभी देखो केरल में देखने को मिलती है, इससे नुकसान ज़्यादा हुआ है, तो ये स्वेल वेव के बारे में न्यूज़ थी। अब हम बात कर लेते हैं स्वेल वेव के बारे में। स्वेल वेव क्या होती है, देखो इस वेव के लिए है ना किसी विंड की आवश्यकता नहीं होती। ये है, ये जैसे कि ओशियन है, ओशियन पे long wave length, long wave length मतलब इसकी वेव लेंथ होती है तरंग दैर्ध्य, वो काफ़ी लंबी होगी। लॉन्ग वेव लेंथ के कारण ये हो जाती है। स्वेल वेव कैसे जनरेट होती है, कैसे पैदा होती है या कैसे उद्गम होता है इनका, तो ये लॉन्ग वेव लेंथ के कारण होती है। इसे है ना गुरुत्वाकर्षण तरंगे यानी सरफेशियल ग्रेविटेशनल वेव्स भी कहा जाता है, क्योंकि ये सरफेस के कारण बनती है और इसमें विंड और जो सरफेस होती है उनके बीच में जो भी एनर्जी होती है उनके कारण ये पैदा होती है। मतलब जो सी सरफेस है उनके बीच में और विंड के बीच में एनर्जी होती है, एनर्जी के कारण ये बन जाती है। अब इसका एक खास पैटर्न होता है। क्या पैटर्न होता है, एक तो ये सीधी डायरेक्शन में चलती है। हम बात करते हैं विंड वेव के बारे में, तो ये सीधी डायरेक्शन में नहीं जाती, ये ऐसे भी घूम सकती है, ऐसे भी घूम सकती है। बट ये जो स्वेल वेव है ये सीधी डायरेक्शन में जाती है, ये मुड़ती नहीं है। इनका एक पैटर्न भी होता है, इनका एक स्ट्रक्चर भी होता है। ये देखो कितनी अलग ऐसे ऐसे ही दिखाई देगी ये। और जो हम बात करें विंड वेव की तो वो अलग अलग प्रकार के बारे में हो सकती है। और विंड वेव है उसमें कोई स्ट्रक्चर भी नहीं होता है, उसे एक एनर्जी की भी आवश्यकता होती है। विंड वेव बिना एनर्जी के नहीं चल सकती, अगर विंड का फोर्स नहीं है तो भी नहीं चलेगी। स्वेल वेव है उसमें कोई एनर्जी की जरूरत नहीं होती, उसके बिना भी चल सकती है। यहाँ पे कुछ डिफरेंस भी दे रखा है, जैसे कि इसमें रैंडम डिस्टर्बेंस होता है, बट ये काफ़ी लीनियर होती है, लॉन्ग होती है। इसमें जो वेव लेंथ होती है वो लॉन्ग होती है, स्ट्रेट डायरेक्शन में चलती है, इसकी स्पीड भी काफ़ी हाई होती है। तो कुछ इसमें डिफरेंस भी दे रखा है इन दोनों में अंतर क्या होता है। अब इनकी गति भी काफ़ी तेज़ होती है और नुकसान भी बहुत ही ज़्यादा कर सकती है। यहाँ पर देखा जाता है कि कई बार 700 मीटर तक का एरिया है उनके द्वारा कवर किया जा सकता है, तो ये एरिया भी बहुत ही ज़्यादा कवर कर सकती है। अभी इन्फॉर्मेशन किसने दी थी, ये इन्फॉर्मेशन दी गई थी Indian National Centre for Ocean Information Service INCOIS द्वारा इसकी इन्फॉर्मेशन दी गई थी। ये देखो हिंदी मीडियम देख लो, भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा केंद्र है INCOIS, इनके द्वारा इन्फॉर्मेशन दी गई थी। इसके बारे में बात करें INCOIS के बारे में, तो इसकी स्थापना 1999 में इसकी स्थापना हुई थी। ये एक ऑटोनोमस यानी स्वायत्त संस्था है, कोई किसी के अधीन नहीं है, तो स्वायत्त संस्था है। इसके नोडल मिनिस्ट्री कौन सी है, तो अर्थ एंड साइंस मिनिस्ट्री है ना, पृथ्वी विज्ञान है ना, वो इसकी नोडल मिनिस्ट्री का काम करती है। नोडल मिनिस्ट्री याद रखना, अर्थ एंड साइंस इसके लिए नोडल मिनिस्ट्री है। काम क्या करता है, काम वही इन्फॉर्मेशन देने का, एडवाइस देने का, सूचना देने का, वो डेटा वगैरह होता है ना सी से संबंधित, ओशियन से संबंधित, वो सारा डेटा प्रोवाइड करने का काम करता है। तो ये हमने देख लिया INCOIS के बारे में और स्वेल वेव के बारे में देख लिया। चलते हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है नाटो के बारे में। क्यों न्यूज़ में नाटो? नाटो को 75 ईयर हो गए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि साइंस ऐसी चीज़ें यूपीएससी क्वेश्चन पूछ सकती है। नाटो के बारे में बात करें तो सबसे पहले इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना 1949 में हुई थी। क्यों की गई थी? उस टाइम में यूएसएसआर और यूएसए दोनों के मध्य दिक्कतें चल रही थी। यूएसए है वो चाहता था कि यूरोपीय है वो हमारे साथ आए, यूएसएसआर चाह रहा था कि हमारे साथ आए, तो दोनों के मध्य तनाव था। यूरोपियन जो कंट्री थी उनको डर था कि यूएसएसआर हम पर अटैक ना करे, तो इन दोनों ने मिलकर यूएसए और यूरोपियन कंट्री थी उन दोनों ने मिलकर एक ग्रुप बना दिया। इस ग्रुप का नाम था नाटो, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी। ठीक है, इस नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी के माध्यम से नाटो की स्थापना हुई। इसके तहत अगर किसी भी एक देश पे हमला हुआ तो सभी देशों पे हमला माना जाएगा और सभी साथ में मिलकर उस देश पे हमला करेगा जिन्होंने इस देश पे हमला किया था। तो ऐसा था रूल। इसमें देखो रूल में लिखा गया है, इनके एक आर्टिकल है, उस आर्टिकल 5 उसके तहत लिखा गया है। अब अगर एक देश जैसे कि यूके नाटो का पार्ट है, यूके पे अगर अटैक हुआ तो सारे देश मिलकर उस देश पे अटैक करेंगे जिसने यूके पे अटैक किया। तो ऐसे ही इनकी उसमें लिखा गया है रूल बुक में आर्टिकल 5 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर बेल्जियम ब्रुसेल्स में है। और इसमें अभी मेंबर कितने? अभी 31 मेंबर है। लेटेस्ट कौन सा जुड़ा है 2024 में? फिनलैंड और स्वीडन जुड़े हैं, तो अभी 31 मेंबर है इसमें। इसकी स्थापना देख ली वॉशिंगटन संधि के तहत या नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी उसके तहत 1949 में हुई थी। क्या काम करता है, काम भी हमने देख लिया। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल हो गया नाटो के बारे में। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो डैनियल कनमन के बारे में। अब है ना ये पर्सन और न्यूज़ में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि अभी इनकी डेथ हुई है, देहांत हुआ है, इसलिए निधन हुआ, इसलिए न्यूज़ में इनके बारे में बात करें तो ये एक मनोवैज्ञानिक है, है ना। अब ये क्या, इन्होंने क्या किया था, इनको मिला था क्या, नोबेल प्राइज मिला था। क्यों मिला था इनको नोबेल प्राइज? क्योंकि इन्होंने इकोनॉमी और जो मनोविज्ञान होता है ना, अर्थव्यवस्था, अर्थशास्त्र और मनोविज्ञान, इन दोनों के मध्य एक संबंध ढूंढा था। इनके अकॉर्डिंग जो अर्थशास्त्र होता है, ठीक है, उनमें और जो ह्यूमन सोच होती है, मानव कैसे प्रकार सोचता है, ह्यूमन बिहेवियर होता है, उन दोनों के मध्य एक संबंध होता है। तो ये बताया था किसने, डैनियल काहनेमैन ने। तो ये एक साइकोलॉजिस्ट थे, इन्होंने इकोनॉमी और जो ह्यूमन नेचर होता है उन दोनों के मध्य रिसर्च करके बताया था कि किस प्रकार से ये दोनों साथ में काम करते हैं। इन्होंने काम भी किया था, किन के साथ काम किया था, इन्होंने ओटोमन्स टर्क्स थे, इनके साथ में काम भी किया था। ये एक गणितज्ञ थे, उनके साथ में इन्होंने भी काम किया था। इनकी फेमस बुक है थिंकिंग फास्ट एंड स्लो, है ना, ये इनकी बुक है, ये काफ़ी अच्छी बुक है। इन बुक के लिए इनको नोबेल प्राइज भी मिला था। इनकी अकॉर्डिंग कुछ थ्योरीज दी गई थी। क्या थ्योरी थी? लॉस एब्रेसिवेशन। इस थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या था, किसी व्यक्ति को जैसे कि आपको 1000 रुपये मिले तो आपको क्या होगी, खुशी होगी, ठीक है। आपको 1000 रुपये मिले तो आपको प्लेजर होगा, यानी खुशी होगी। ये खुशी है ना उतनी नहीं होगी जितने आप 1000 रुपये गुमाने पर होगी। किसी व्यक्ति के पास से अगर कोई चीज़ लॉस होती है, अगर वो चीज़ को नुकसान कर बैठता है, कुछ गुमा बैठता है, तो जितना दुख होगा उतना कुछ पाने पे खुशी नहीं होगी। तो पाने के गम पाने का खुशी इतनी नहीं होगी जितना खोने का गम होगा। ये कहना था लॉस एब्रिवेशन थ्योरी के तहत इनका कहना था। तो ये भी काफ़ी अच्छी थ्योरी थी कि इंसान कोई भी चीज़ खोना नहीं चाहता है। साथ ही साथ में इन्होंने कहा था कि आप एक साथ में मल्टीटास्किंग नहीं कर सकते हो। जैसे आप पढ़ रहे हो और खाना खा रहे हो और गाना सुन रहे हो, तो सारी चीज़ें एक साथ कर रहे हो, तो वो चीज़ आप कभी कर नहीं पाओगे। इतना एक प्रैक्टिकलिटी रूप से साबित नहीं होगा, आपकी चीज़ें वो सही साबित नहीं हो सकती है। इसलिए इन्होंने कहा था कि एक टाइम पर एक ही काम करना चाहिए। इन्होंने अपनी कुछ जो बुक थी उसमें कुछ पॉइंट भी लिखा था, system 1 thinking, system 2 thinking. System 1 में क्या था, कोई कुछ लोग होते हैं वो क्विक तो सोचते हैं, जल्दी डिसीजन लेते हैं, बिना सोचे समझे डिसीजन लेते हैं। कुछ लोग होते हैं वो धीरे धीरे डिसीजन लेते हैं, बहुत सारा सोचते हैं कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, इन्वेस्टमेंट करना तो क्यों करना चाहिए क्यों नहीं करना चाहिए, बहुत रिसर्च करके ही ये डिसीजन लेते हैं। फिर इन्होंने एक बुक भी लिखी थी अटेंशन एंड एफर्ट 1973 में, ये इनकी बुक थी फेमस, ठीक है जी। अब इनका निधन हो गया, तो ये पूरा आर्टिकल इनसे संबंधित था, ठीक है। तो इतना बात थोड़ा बहुत आपके इनके बारे में पता होना चाहिए। फिर बिमस्टेक के चार्टर के बारे में, ये अभी चार्टर लिया गया है। बिमस्टेक के बारे में बात करें तो ये कौन कौन से देश शामिल है ये आपको पता होना चाहिए। बांग्लादेश, भूटान, भारत, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका, थाईलैंड, ये देश है बिमस्टेक के पार्ट है। और बिमस्टेक की जो है ना क्या काम करता है वो तो बिमस्टेक के बारे में थोड़ी बहुत आपको जानकारी होनी चाहिए, ठीक है जी। गठन 1977, 1997 में इनका गठन हुआ था, तो ये बिमस्टेक के बारे में था। नेक्स्ट जो है वो यूरेशियाई आर्थिक संघ के बारे में, EEU के बारे में। ये EU के बारे में नहीं है, ये EEU के बारे में। EU है वो यूरोपियन यूनियन है, ये है यूरेशियाई है। इसमें रसिया के द्वारा लीडर से ये स्टार्ट किया गया था। इसमें क्या होता है, अभी न्यूज़ में क्यों भारत के द्वारा इनके साथ में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया गया है, इसलिए न्यूज़ में। इसमें कौन कौन से देश है, इसमें ये देश है आर्मेनिया, बेलारूस, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, ये 5 देश इसमें शामिल है। क्या करते हैं, ये एक आर्थिक संधि है, इसके तहत फ्री ट्रेड वगैरह वो चीज़ों को प्रमोट किया जाता है। स्थापना कब हुई थी? स्थापना इनकी 2014 में हुई थी। तो ये पूरा आर्टिकल EEU के बारे में था। तो आज की डिस्कशन में इतना ही था। Thank you very much for discussion.